आज हम लोग banknifty का प्रेडिक्शन करेंगे 27 दिसंबर के लिए। दोस्तों कैसा रहा आज का दिन? कल मैंने जो सपोर्ट लेवल आपको दिया था और जो पैटर्न मैंने आप लोगों को बताया था, क्या वही हुआ? इसी में सपोर्ट लेके प्राइस एकदम से ऊपर भाग गया और जाते जाते हम लोगों का अपर रेंज, पहला टारगेट और दूसरा टारगेट तीनों को हिट किया। तो थोड़ा सा सोच समझ के अगर आप ट्रेड किए होते तो आज आपको एक लंबा प्रॉफिट banknifty में देखने को मिलता। तो दोस्तों चलिए पहले चार्ट को एडजस्ट कर लेते हैं, उसके बाद आज का प्रेडिक्शन करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे आज के दिन में banknifty में आपको एक बहुत अच्छा ऊपर की तरफ मूवमेंट दिख रहा होगा, लेकिन दोस्तों मजे के बात यह है कि ये जो पूरा अपसाइड का मूवमेंट, मतलब आज का जो पूरा दिन का मूवमेंट आपको दिख रहा है ना, ये बहुत ही बहुत ही ज्यादा लो वॉल्यूम के साथ हुआ है। और उससे भी ज्यादा क्या है कि आज इसने जो रिजेक्शन एंड टाइम में दिया है नीचे की तरफ, ये बहुत ही एक क्रिटिकल रेजिस्टेंस 42864 के आसपास से दिया है। तो देख के लग रहा है दोस्तों ये जो अप मूव आज आपको देखने को मिला, ये शायद एक ट्रैप हो सकता है। एनीवेज कल के लिए जो हम लोग का अपर रेंज है वो है 42864, जैसे मैंने बताया कि ये एक बहुत ही अच्छा रेजिस्टेंस है। और जो हम लोग का सपोर्ट रेंज है या लोअर रेंज है वो है 42603। प्राइस अगर 42864 के ऊपर ओपन होकर ग्रीन ग्रीन कैंडल बनाता है तो पहला रेजिस्टेंस 42984 हो सकता है, दूसरा रेजिस्टेंस 43127 हो सकता है। जैसे मैंने बताया कि आज ऊपर जाने के टाइम वॉल्यूम कम था, इसीलिए ऊपर का जो टारगेट रेंज है वो बहुत ही छोटा हो गया है। और अगर प्राइस 42603 के नीचे ओपन होकर रेड रेड कैंडल बनाता है तो पहला सपोर्ट 42414 हो सकता है, दूसरा सपोर्ट 42250 हो सकता है और तीसरा सपोर्ट 42070 हो सकता है। इसका मतलब ये अगर थोड़ा सा गैप डाउन होके हम लोग के लोअर रेंज के नीचे ओपन होके नीचे जाने का कोशिश करता है तो एक अच्छा खासा फॉल हम लोग को यहाँ पे दिख सकता है, क्योंकि आज के जो अप मूव है उसमें वॉल्यूम नहीं था। और अगर प्राइस इस रेंज के बीच में कहीं पे ओपन हो जाता है तो लाइव मार्केट में प्राइस वॉल्यूम देख के ही कुछ बताया जा सकता है, जो हम लोग Telegram चैनल में पोस्ट कर देंगे। इसीलिए लाइव मार्केट में गाइडेंस चाहिए तो Telegram चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिए। और दोस्तों आप लोग वीडियो तो देख रहे हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो, फ्रेंड्स सब्सक्राइब कर लो प्लीज। आप लोग सब्सक्राइब करने से मुझे भी एंथू मिलता है इतना इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाने के लिए। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, क्विक अपडेट के लिए ट्विटर में फॉलो कीजिए और daily banknifty prediction के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।